नमस्ते, आज हम Lubrication और उसके मैकेनिज्म के बारे में पढ़ेंगे। मैं सच्चिदानंद, आज Lubrication क्या होता है, स्नेहन क्या होता है और उसकी क्रियाविधि किस तरह से वह कार्य करता है, उसको समझने के क्रम में आज हम इन दो चीज़ों के इनके बारे में बात करेंगे। तो आप इस पहले फिगर से भी देख के समझ सकते हैं कि मैं किस बारे में इन चीज़ों को डिफाइन करने जा रहा हूँ, किस चीज़ों को हम लोग शेयर करने जा रहे हैं आपस में। तो आप देख सकते हैं कि एक बियरिंग है जो दूसरे सरफेस से दो सॉलिड मेटल सरफेस है और उनके बीच में एक ऑयल है। ऑयल जो है Lubrication का काम करता है और ऑयल क्या है, एक स्नेहक है, लुब्रिकेंट है और इसके कार्य करने की जो विधि है वो Lubrication कहलाती है। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। अभी ये इन फिगर्स को भी मैं एक्सप्लेन करूंगा कि क्या होता है। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि Lubrication होता क्या है। What is Lubrication? तो Lubrication is the process और technique of using lubricant to reduce the friction and wear and tear in a contact between the two surfaces. तो स्नेहक को यूज करने के क्रम में हम जिस विधि का उपयोग करते हैं उसे हम स्नेहन बोलते हैं, Lubrication बोलते हैं। यह किसी दो, दो सॉलिड सरफेसेस के बीच घ-, उत्पन्न घर्षण को कम करने के क्रम में भी बहुत सहायक होता है, जिससे उनके कार्य करने की सुगमता बहुत ही अच्छी हो जाती है। यह किसी भी दो सॉलिड सरफेस के बीच एक पतली परत के रूप में उपस्थित होके उनके बीच का ताप, उनके बीच के घर्षण को बैलेंस करता है। तो Lubrication की आवश्यकता पड़ी क्यों, जरूरत हुआ क्यों? इसीलिए कि जब हम किसी भी मशीन पार्ट पे काम करते हैं या कोई भी दो मशीन पार्ट एक दूसरे से चिपक के या एक दूसरे के संपर्क में आके कार्य करते हैं, तो उनके कार्य करने का जो क्रम है वो बहुत ही इफिशियंट होना चाहिए, बिना रुकावट के होना चाहिए। तो अगर कोई भी दो सॉलिड पार्ट एक दूसरे से मैश कर रहे हैं तो उनके बीच कोई ना कोई किसी ना किसी तरह का घर्षण होगा। तो उस घर्षण के वजह से उनकी कार्य करने की जो गति होती है वो कम होने लगती है। उस गति को बेहतर बनाए रखने के लिए हम Lubrication मेथड का, स्नेहन का प्रयोग करते हैं। तो इस स्नेहन का प्रयोग करने के क्रम में हम लुब्रिकेंट बोले तो स्नेहक जो एक ऑर्गेनिक पदार्थ होता है उसका उपयोग करते हैं। यह एक ऐसा पदार्थ होता है लुब्रिकेंट यह एक ऐसा पदार्थ होता है जो दो गतिशील सतहों के बीच लगाया जाता है ताकि उनके बीच घर्षण कम हो, कार्यकुशलता में सुधार हो और जल्दी घिस न जाए। इसमें घोलने या बाह्य कणों को परिवहन और गर्मी को वितरण करने के क्रम में भी यह कार्य करता है। सो लुब्रिकेंट क्या है? Lubrication जो हम करते हैं, स्नेहन करते हैं, मतलब लुब्रिकेंट को लगाता किसी भी मशीन पार्ट के बीच में, यह बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो what is lubricant? Lubricant वह सबस्टेंस है जो किसी भी दो घर्षण करने वाले वस्तु या फिर मशीन पार्ट के बीच में एक फिल्म के रूप में उपस्थित होकर उनके बीच घर्षण को रिमूव करता है, जिससे उनकी कार्यविधि बेहतर होती चली जाती है। तो Lubrication का भी मतलब वही है, लुब्रिकेंट का भी मतलब वही है, लेकिन लुब्रिकेंट काम क्या करता है और Lubrication होता क्या है, यह दोनों को समझना और बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए मैं एक एग्जाम्पल आपको समझाना चाहूँगा Lubrication और लुब्रिकेंट के बारे में। हम साइकिल चलाते हैं, बचपन में साइकिल सबने चलाई हुई है, अभी भी कुछ लोग चलाते हैं, चाहे बाइक चलाते हैं। तो उसमें एक मैकेनिज्म लगा होता है, हमारा जो पावर ट्रांसमिशन होता है वो ट्रांसमिशन किससे होता है? चेन से। चेन क्या करता है? इंजन के पावर को या फिर चेन आप जो पैडल मारते हैं उसके पावर को पिछले वाले पहिए तक पहुंचाता है, जो आगे धक्का देने के क्रम में कार्य करता है। अब उसको करने के क्रम में होता क्या है कि जो दो पदार्थों की हम बात कर रहे हैं, दो सरफेसेस की बात कर रहे हैं, तो उसमें जो गियर है वह गियर उस वह गियर वह गियर उस चेन के कांटेक्ट में आता है। It means कि दो सॉलिड सरफेस एक दूसरे के कांटेक्ट में आते हैं। तो आपने खुद ही इस चीज़ को एनालाइज किया होगा, जब कभी भी आप साइकिल को चलाने जाते थे या फिर साइकिल बनवाने जाते थे या साफ करते थे तो आप चेन में ऑयल को डालते थे। क्यों? क्योंकि ऑयल डालने से जो साइकिल चलाने में सुगमता आती थी और बिना कम ऑयल के जो गाड़ी साइकिल को चलाने में इतनी कष्ट होती थी, उसी क्रम को हम समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पे। तो बचपन में हम हमेशा ही चेन के ऊपर तेल को डालते थे एज ए लुब्रिकेंट। स्नेहक होता है वही लुब्रिकेंट जिसको हम चेन के ऊपर डालते थे। तो चेन के ऊपर डालने से क्या होता था, वो चेन का जो प, जो मटेरियल है उसके ऊपर अपने एक परत सी बना देता था और वही परत दूसरे मेटिंग सरफेस यानी कि गियर के ऊपर जो दांत बनी होती थी उसके ऊपर भी वो चढ़ जाता था। अब उस चढ़ने के क्रम में क्या है, उनके बीच का जो घर्षण है वो कम हो जाता था और जिससे हमारी साइकिल बड़ी सुगमता से चल जाती थी। तो यही कार्य है एक लुब्रिकेंट का, जो स्नेहक है, और उसको लगाने का क्रम जो है, उसको कार्य करने का जो क्रम क्रम है वह Lubrication यानी स्नेहन कहलाता है। ठीक है, तो इस दोनों का फंक्शन वही है। फंक्शन यही है लुब्रिकेंट का कि बीच किसी भी दो मेटिंग सरफेस के बीच के घर्षण को कम करना। तो हम आगे समझेंगे ये किस तरह से कार्य करता है, किस तरह से इसका उपयोग होता है। तो यही बातें आगे भी लिखी गई हैं। All the metal surfaces no matter how smooth they are, so many irregularities in the form of peak and valleys which are large when considered on a molecular scale. ये बताने की कोशिश कर रहा है कि कोई भी मटेरियल का सरफेस है, कोई भी सॉलिड मेटल मेटल है, उसका अगर सरफेस है, अगर आपको वो दिखता क्लीन है, प्लेन दिखता है, तो वो प्लेन एक्चुअली होता नहीं है। अगर उसको जूम करके आप देखेंगे मॉलिकुलर लेवल पे अगर आप उसको देखेंगे तो उसके ऊपर कहीं उबड़ खाबड़ उसकी संरचना बनी होती है। कितना भी प्लेन आप कर देंगे, अगर उसको जूम करके मॉलिकुलर लेवल पे देखेंगे तो उबड़ खाबड़ संरचना बनी होती है। अब यही जब उबड़ खाबड़ संरचनाएं एक सरफेस से दूसरे सरफेस के कांटेक्ट में आती हैं तो उनके वजह से घर्षण पैदा होता है और उस घर्षण के वजह से क्या है, ताप जो है उस पर्टिकुलर सरफेसेस के बीच में घर्षण के वजह से ताप जनरेट होता है। तो उस ताप को कैसे बैलेंस करें, उस घर्षण को कैसे बैलेंस करें, उन्हीं सारी चीज़ों के बारे में हम इस पर्टिकुलर Lubrication स्नेहन के मैकेनिज्म या उसके टाइप्स को समझेंगे कि वह किस तरह से कार्यकर होता है। ठीक है, तो हम पहले बात करेंगे mechanism of lubrication. Considering the nature of motion between moving or sliding surfaces, there are different type of mechanism by which lubrication is done. तो किसी भी दो मूविंग पार्ट्स, दो स्लाइडिंग सरफेस, मूविंग पार्ट मतलब कोई भी आपस में घूम रहा है, दो गियर है आपस में घूम रहा है, दो रोलर है वो आपस में घूम रहा है, एक शाफ्ट है गियर है वो आपस में घूम रहा है, जो आ, कोई भी मेटिंग सरफेस है आगे और पीछे हो रहा है, वो उसकी क्रियाविधि के अनुसार Lubrication प्रोसेस को डिफाइन किया गया है और उसी के बिहाफ पे इसकी क्रियाविधि को डिफाइन किया गया है, स्नेहन की क्रियाविधि को क्लियर किया गया है। तो ये कितने प्रकार के हैं? ये पहले तो थिक फिल्म Lubrication, जिसको हाइड्रोडायनेमिक Lubrication भी बोलते हैं, दूसरा हाइड्रोस्टैटिक Lubrication है, boundary lubrication, thin film lubrication जिसे बोलते हैं, और लास्ट में एक्सट्रीम प्रेशर Lubrication. ठीक है, तो बेसिकली अगर हम बोले तो तीन मेन कैटेगरी है, हाइड्रोडायनेमिक, बाउंड्री लेयर और मिक्स्ड लेयर। तो इनको हम इस फिगर से एक्सप्लेन तरह के फिगर्स बने हुए हैं। पहले हाइड्रोडायनेमिक में आपको दिख रहा है कि जो Lubrication है वो बहुत ही ज़्यादा है, दूसरे में ये कम हो जा रहा है, तीसरी में ये जस्ट ऑन the surface आ रहा है। तो ये है क्या और किस तरह से इनका उपयोग होता है किन्हीं भी दो मशीन पार्ट के बीच घर्षण को कम करने के लिए, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो उससे पहले भी एक चीज़ और मैं समझाना चाहूँगा आपको कि ये जो पर्टिकुलर अगर हम दो मेटिंग सरफेस की बात करें, एक शाफ्ट है और दूसरे मेटिंग सरफेस से वह मशीन कंपोनेंट से जुड़ा हुआ है, वो तब तक जुड़ा हुआ है जब तक वो रेस्ट मोशन में है, और जब वो मोशन में आ जाएगा तो होगा क्या कि वह उसके बीच जो लुब्रिकेटिंग ऑयल होता है वो उस लुब्रिकेटिंग ऑयल वो अपना जगह वहाँ पे ले लेगा, और वहाँ जगह लेने की वजह से क्या इन दोनों के बीच का जो घर्षण होता है वो कम हो जाता है। आप इस फिगर से भी इसको समझ सकते हैं क्या ये बातें बताने की कोशिश कर रहे हैं। When two machine component are in contact and they are having relative motion with each other, even though the metal surface is made smooth by machining, there are lots of abrasion found. अगर कोई भी मशीनिंग करके कोई भी सरफेस, कोई भी सरफेस अगर आप बना देते हैं तो वो मॉलिकुलर लेवल पे वो पीक होगा ही होगा। तो उस पीक के वजह से क्या होगा, घर्षण पैदा होता है। तो उस घर्षण को बैलेंस करने के लिए हम लुब्रिकेटिंग ऑयल उन दोनों सरफेस के बीच में देते हैं। जैसे कि आपने बियरिंग देखा होगा, बियरिंग एक रोल, एक रो, एक गोलाकार या वृत्त, गोलाकार एक रिंग होती है, उस रिंग के अंदर छोटे छोटे छर्रे फंसे होते हैं और वो छर्रे बड़े ही स्मूथ तरीके से घूमते हैं। तो वो स्मूथ तरीके से घूमने के क्रम में उनके अंदर Lubrication किया जाता है और वो Lubrication करते किससे, लुब्रिकेंट से। तो उसी तरीके से वो काम करता है। तो वो छर्रा कितनी स्मूथ तरीके से घूमता है आपने देखा होगा। तो ये फिगर भी कुछ उसी तरह से उस छर्रे की क्रिया को, उस बियरिंग की क्रिया को समझाने के क्रम में कार्य कर बता रहा है। अगले पे जाएँगे हम। तो Lubrication का मैकेनिज्म क्या है? There are three types of lubrication, boundary, mix, full, जैसे मैंने पहले कहा था आपको, ठीक है। Each type is different but they are reliant on lubricant and the additives. हर तरह जो क्रियाविधि है वह अलग है, लेकिन वह किसके ऊपर डिपेंड करेंगे, स्नेहक के और उस स्नेहक में यूज होने वाले यौगिक के, जो कि वियर से उसको प्रोटेक्ट करते हैं।
किसको? सरफेस को। तो हम बात करेंगे फुल फिल्म Lubrication की। That can be broken down into two category. यह फुल फिल्म Lubrication जो है यह दो कैटेगरी में डिवाइडेड है, एक हाइड्रोडायनेमिक और एक इलास्टो हाइड्रोडायनेमिक। तो हाइड्रोडायनेमिक में क्या होता है, यह तब होता है it occurs when two surface in sliding motion. Sliding motion एक दूसरे से बीच घर्षण कर रहे हैं। आप इस फिगर में देख सकते हैं, एक इस तरफ जा रहा है और एक इस तरफ जा रहा है। जैसे कि यह सरफेस आपको दिखाई दे रहा है। तो दूसरा क्या है, इलास्टो हाइड्रोडायनेमिक लुब्रिकेंट। ये भी इसके तरह ही होता है, बट इसमें क्या होता है, रोलिंग मोशन होता है। इसमें क्या है, स्लाइडिंग मोशन था, इसमें स्लाइडिंग मोशन था, उसमें क्या होता है, रोलिंग मोशन होता है। तो रोलिंग मोशन होने का क्रम में यह इलास्टो हाइड्रोडायनेमिक कैसे हो गया? The film layer in elasto hydrodynamic condition is much thinner than the hydrodynamic lubrication. जो रोलिंग मोशन में लुब्रिकेंट अगर हम यूज कर रहे हैं तो वह उसकी परत बहुत ही पतली होगी as compare to hydrodynamic lubrication से। और Lubrication, ठीक है, the lubrication and the pressure on the film is greater. It is called the elastohydrodynamic because the film elastically deform the rolling surface to lubricate. ठीक है, तो ये बताने की कोशिश कर रहा है कि जब स्नेहन की प्रक्रिया होती है और जो मेटल, जो भी स्नेहक का एक परत होता है उसके ऊपर जब लोड ज़्यादा होता है उस समय यह Lubrication सिस्टम कार्य करता है। तो किस तरह के इंस्ट्रूमेंट पे कार्य करता है? Delicate instruments, light machine like watches, gun, sewing machines, scientific instrument, large plan plain bearings और अन्य तरह के एप्लीकेशन में इसका उपयोग होता है। जिन के ऊपर सरफेस को बोले तो पूरी तरह से इसको कवर करते हैं सरफेस को। यह इस तरह का होता है। ये इसको इसीलिए हम लोग दो कैटेगरी में डिफाइन किए हुए हैं। फुल फिल्म के नाम से भी इसको हम लोग जानते हैं। फुल फिल्मिंग का मतलब कि वो दोनों में डूब जाए। जैसे कि आप पर्टिकुलर बियरिंग की बात कर रहे हैं तो, तो बियरिंग के अंदर जो तेल डालते हैं या फिर ग्रीसिंग करते हैं तो वो पूरा उसके अंदर डूबा रहता है। अगली हम बात करेंगे इलास्टोडायनेमिक Lubrication की, जो मैंने फिगर पहले भी दिखाया था। इलास्टो हाइड्रोडायनेमिक Lubrication का जो कंडीशन है वो रोलिंग मोशन में है। जो भी बियरिंग सरफेस होते हैं उनके बीच के जो एलिमेंट होता है उनके कांटेक्ट के आने में जो भी कन्फर्मिटी होती है, जो भी बेहतर तरीके से काम कर सके, उसके क्रम में यह इलास्ट-, इलास्टो हाइड्रोडायनेमिक Lubrication सिस्टम कार्य करता है।
ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि दो दो सरफेसेस है, दो सरफेसेस के बीच में यह लुब्रिकेंट काम करता है। ठीक है, जब भी तो इस इलास्टो हाइड्रोडायनेमिक सिस्टम को समझने का क्रम इस फिगर से आप समझ सकते हैं कि ये मेटिंग सरफेसेस अगर इसमें से पहले हम ऑयल को हटा दें तो ये एक दूसरे के डायरेक्ट कांटेक्ट में आएँगे और डायरेक्ट कांटेक्ट में आने से क्या होगा, इनके जो काम करने का क्रम होगा वो बहुत ही भिन्न हो जाएगा। भिन्न बोले तो ये बहुत ही हार्ड हो जाएगा काम करना, इसके लिए इसके अधिक से अधिक पावर की जनरेशन की ज़रूरत होगी। लेकिन जब इसके अंदर हम ऑयल को ऐड कर देते हैं तो ऑयल जो इन दोनों सरफेस के बीच का जो प्रेशर होता है, वर्किंग प्रेशर होता है, उस प्रेशर को रिलीज़ कर देता है और एक दूसरे के, एक दूसरे के बीच में एक ऐसा एक संबंध पैदा करता है जिससे कि वह ईजी तरीके से एक दूसरे के कांटेक्ट में रहते हुए भी बेहतर तरीके से कार्यगति को अकम्प्लिश कर सके। दूसरा, तीसरा हम बात करते हैं हाइड्रोस्टैटिक Lubrication. यह एक, यह भी हाइड्रोडायनेमिक का ही एक तरह का सिस्टम है, बट इसमें क्या है कि हम इनडायरेक्ट वे में आ, किसी भी इंजन या फिर उसके पार्ट के अंदर आ, हम लिक्विड को या फिर जो भी स्नेहक है उसको हम प्रवाह कराते हैं। इस फिगर को आप देख सकते हैं, ये स्टीम इंजन है एक शिप का। क्रैम शाफ्ट के अंदर हम आ, दो बॉटल लगे हुए हैं लुब्रिकेंट्स के, स्नेहक के, जो पिस्टन से कनेक्टेड होते हैं और जब वो इंजन के अंदर मूव करता है तो वो उसके अंदर इसको घर्षण कम करने के लिए इसमें हम प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, तो ये दो स्ट्रोक और बिगर मशीन में यूज़ होता है। फिर हम बात करेंगे बाउंड्री Lubrication की। यह बाउंड्री Lubrication उन जगहों पे यूज़ होता है जहाँ पे अचानक से कोई भी मेटिंग सरफेस है वो रुक जा रहा है, काम करते समय रुक जा रहा है, झटका आ रहा है, ऐसे जगहों पे इस तरह का मैकेनिज्म काम में आता है। इसमें क्या होता है कि कुछ जो ऑयल्स होते हैं, इसमें लिखा हुआ है some oil have extreme pressure और anti wear additive to help protect surface in the event that full film can not. जो फुल फिल्म वाला सिस्टम है, वह फुल फिल्म वाला सिस्टम जो होता है वह पूरी तरीके से शॉक, शॉक ऑब्जर्विंग कंपोनेंट में कार्य नहीं कर पाता है। तो इस उन जगहों पे एक्सट्रीम प्रेशर को झेलने के लिए जहाँ पे सडन लोडिंग हो रही है, जहाँ पे कभी रुक रहा है, कभी वो सरफेस रुक रहा है, कभी वो चल रहा है, वहाँ पे घर्षण ज़्यादा होने के क्रम में इस तरह के Lubrication, बाउंड्री Lubrication सिस्टम को उपयोग में ले आते हैं।
So these additive clean the metal surface and form a sacrificially layer that protect the metal from the wear. तो ये क्या करते हैं, उस मेटल के सरफेस के ऊपर अपने एक प्रोटेक्टिव लेयर बना देते हैं जिससे कि उनके बीच का घर्षण बैलेंस हो जाता है। Boundary lubrication occur when the two surface are contacting in e such a way that only extreme pressure or anti-wear layer is all that protecting them. वो इस तरह से ही काम करेगा जहाँ पे extreme pressure हो। This is not idle and it is called high friction, heat and other undesirable effects. तो ये एक तरह से बोले तो ये पॉसिबल उस, वो एक आइडल कंडीशन तो नहीं कह सकते हम, लेकिन हाँ ये इसके वजह से बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन प्रोड्यूस होता है। तो boundary lubrication happen when the shaft start moving from the rest. जब ये स्टार्ट कैसे होता है, जब भी कोई शाफ्ट होता है वो रेस्ट मोशन में होता है, जब उसको ऑन करते हैं, यहाँ पे वही बात हुई कि ऑन हो गया ऑफ हो गया, ऑन हो गया ऑफ हो गया, या सडन झटका लग रहा है, तो ऐसी जगहों पे किस तरह के Lubrication को हम उपयोग करेंगे। The speed is very low, the load is very high, viscosity of the lubricant is too low. तो ऐसी जगहों पे इसको हम लोग यूटिलाइज करेंगे। मिक्स Lubrication का मतलब कि दोनों संयुक्तियों को, फुल और बाउंड्री, इन दोनों के मिक्स होने के क्रम में। तो mix lubrication is a cross between the boundary and the hydrodynamic lubrication. While the bulk of the surface are separated by a lubricating layer, the asperities still make contact with each other. There is, this is where the additive again come into play. इसमें कहने का मतलब ये है कि यह जो मिक्स Lubrication है यह बाउंड्री और हाइड्रोडायनेमिक के बीच में काम करता है, जहां पे बल्क में bulk of the surface are separated by the lubricating layer. जैसे कि मैंने बताया फुल फिल्म वाले में क्या होता है, बहुत ज़्यादा लुब्रिकेटिंग सरफेस होती है, और यहाँ पे भी वही बात बोली गई है कि बल्क में जो लुब्रिकेटिंग सरफेस है और होने के बाद भी उस पे क्या है, जो घर्षण का काम है वो भी कार्य कर रहा है। Lubrication लगने के बाद भी घर्षण का जो कार्य है वो बना ही हुआ है। तो उस समय क्या होगा, जो भी स्नेहक होता है उसके अंदर जो भी यौगिक मिले होते हैं वहां पे उनका कार्य बढ़ जाता है, और इसी क्रम में ये मिक्स Lubrication का जो सिस्टम है वो कार्य में आता है। With a better understanding of this process, it should be easier to define what lubrication actually. वही बात फिर से आ जाती है कि इसको समझने के लिए Lubrication को समझना बहुत ज़रूरी है। It is a process of either separating the surfaces or protecting them in a manner to reduce the friction. तो <clears throat> कहने का मतलब ये है कि ये जो मिक्स Lubrication बता रहा है, मिक्स Lubrication ये इस बात को बता रहा है कि अगर कहीं भी कोई सरफेस है उसके बीच में अगर फ्रिक्शन है तो Lubrication करता क्या है, लुब्रिकेंट करेगा क्या, उसके सरफेस के ऊपर एक प्रोटेक्टिव लेयर डाल देगा, या उस पर्टिकुलर वियर एंड टीयर को सहने के लिए वह अपने एडिटिव्स की मदद से उस पर्टिकुलर सरफेस को बचाने का कार्य करेगा। This can be accomplished by using oil, greases, grease or other fluids. So the next time you change the oil in your car or grease or bearing, realize that there is a more going on to meet to the eyes. कहने का मतलब यही है कि जब भी आप चेंज करने जाएंगे या फिर कहीं भी आप ऑयलिंग करते हैं, ग्रीसिंग करते हैं, तो उस क्रम में यह पर्टिकुलर इस मिक्स Lubrication सिस्टम को समझ।